आज महेंद्र जी बोले कि कुछ मीठा खाने को मन कर रहा है तो मार्केट से कुछ मिठाई ले आता हूँ। तो मैंने कहा, मिठाई लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, घर में ही बहुत आसानी से झटपट से मैं टेस्टी मिठाई बना दूँगी। यहाँ पर मैंने ली वन फोर्थ कप चीनी और लिया आधा कप दूध। और दूध को ना आपको एक साथ पूरा नहीं डालना है तो मैंने यहाँ पर आधा दूध डाल दिया है और चीनी को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। दूध जो है वो हल्का सा गुनगुना लिया है मैंने और अब जो बचा हुआ दूध था वो भी मैंने डाल दिया है। चीनी को अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पर लिया है एक कप गेहूँ का आटा। इसमें गेहूँ का आटा डालेंगे और अच्छी तरह मिक्स करते जाएँगे। इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें बिल्कुल भी आटे की गांठ ना रहे। अब यहाँ मैंने आधा कप दूध और लिया है, इसे थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएँगे और अच्छी तरह मिक्स करते जाएँगे। तो इस तरह टोटल मैंने अभी इसमें एक कप दूध डाल दिया है। अच्छे से मिक्स करते जाएँगे और एकदम लम्स फ्री बैटर बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने अभी इसमें थोड़ा दूध और डाला था और देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी का बैटर बनाना है। जब आप बैटर को गिराएं तो ये रिबन की तरह गिरना चाहिए। अब मैंने इसमें चार हरी इलायची को कूट कर डाल दिया है। आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ दरदरा पिसा हुआ सौंफ पाउडर, इसका ना बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। अब यहाँ मैंने 25-30 केसर के धागों को पानी में भिगो दिया था, तो ये केसर वाला पानी डाल दिया है। इससे कलर भी अच्छा आएगा और केसर का बहुत ही अच्छा फ्लेवर इसमें आएगा। अच्छी तरह इसे मिक्स कर देंगे। तो मिठाई बनाने के लिए बैटर पूरी तरह तैयार हो चुका है। गैस पर एक पैन में घी मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। आप चाहें तो ये मिठाई तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन घी में बनी हुई मिठाइयाँ ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। एक छोटा लैडल भर के इसमें बैटर डाल दिया है। अगर आप साइज़ बड़ा बनाना चाहते हैं तो बड़ा लैडल भर के बैटर डालें। घी जो है वो अच्छा गर्म हो तभी आप इसमें बैटर डालें। बस आपको इसे डालते जाना है, ये अपने आप शेप ले लेगा। तो यहाँ पर आपके पैन में जितने पीसेस आ जाएं उतने आप डाल दीजिए। मैं यहाँ इन्हें मीडियम साइज़ का बना रही हूँ, ना ज़्यादा छोटे ना ज़्यादा बड़े। चार पीसेस मैंने इसमें बनाए हैं। इन्हें डालते ही तुरंत आप इनके ऊपर इस तरीके से ये गरम-गरम घी डालेंगे। इससे दोनों तरफ हीट लगेगी और बहुत अच्छे से ये तैयार होंगे। ये देखिए कितने अच्छे से फूलने लगे हैं। गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर इन्हें उलट पलट कर फ्राई कर लेना है। जब भी आपका मीठा खाने को मन करे तो अब हलवाई की दुकान पर जाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होगी। घर में रखे हुए गेहूं के आटे से मज़ेदार सी मिठाई आप तैयार कर सकते हैं। सभी पीसेस अच्छे से सिक गए हैं, फूल चुके हैं, कलर अच्छा आ गया है। इन्हें घी से निकाल लेंगे। इस तरह इन्हें दबाते हुए निकालें ताकि जो एक्स्ट्रा घी है वो निकल जाए। तो सभी पीसेस को मैं इसी तरीके से निकाल लेती हूँ।
अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ लेनी है आपको मलाई। तो मैंने दो चम्मच मलाई ली है, फ्रेश मलाई लीजिएगा, मलाई ज़्यादा पुरानी ना हो इस बात का ध्यान रखिएगा। इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर डाल दिया है और एक चम्मच डाल देंगे इसमें शुगर पाउडर। अच्छी तरीके से इसे हम मिक्स कर लेंगे और इस तरीके का पेस्ट तैयार हो जाएगा।
अब यहाँ पर आप देखिए ये मैंने काफ़ी सारे पीसेस बना लिए हैं और अब आपको करना क्या है, जो आपने मलाई वाला पेस्ट तैयार किया है ना वो इसके ऊपर रखेंगे और इसे ना इस तरह रख कर थोड़ा-थोड़ा इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। तो सभी पीसेस के ऊपर आपको ये रख देना है, इससे ना इस मिठाई का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा।
अब यहाँ पर इनके ऊपर ना मैं थोड़ा सा बादाम और पिस्ता भी बारीक कट करके डाल रही हूँ, जिससे ये दिखने में भी बहुत सुंदर लगेंगे और टेस्ट भी बढ़ जाएगा। जब आप ये मिठाई बनाकर घर में सबको खिलाएंगे ना तो कोई कह ही नहीं पाएगा कि आपने इसे घर में बनाया है। सब यही कहेंगे कि आपने इसे किसी हलवाई की दुकान से मंगाया है। बहुत ही टेस्टी है और घर में उपलब्ध चीज़ों से ही आसानी से ये मिठाई बन जाती है। अगर आपको मिठाई बनाना झंझट लगता है ना तो एक बार ये मिठाई रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी। इसे बनाकर और खाकर आपका मन खुश हो जाएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।